अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. आप सब लोग कैसे? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। इस वक्त Sehri का टाइम है और मैं किचन में Sehri प्रिपेयर कर रही हूँ और यहाँ पे मैं बना रही हूँ मिल्क शेक। मिल्क शेक मैं बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी और बनाना का, और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके साथ मैं सहरियाँ बना रही हूँ ऑमलेट, और इसके लिए मैंने कुछ ये वेजिटेबल्स काट के रखी हुई हैं और मैं बनाने लगी हूँ पराठे। तो आप भी बताइएगा आपका ramadan कैसा गुजर रहा है। साथ ही मेरी यहाँ पे चाय जो है रेडी हो चुकी है और ऑमलेट के लिए मैंने यहाँ पे एग्स इसमें डाल के बीट कर लिए हैं। यहाँ पे हमारा मिल्क शेक भी रेडी हो चुका है और ramadan का महीना है, मौसम बहुत ही अच्छा है और बहुत अच्छा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ramadan हमारा गुज़र रहा है। और यहाँ पे मैं एडम्स का देसी घी लेकर आई हूँ ट्राई करने के लिए कि कैसा है। तो एडम्स का देसी घी काफ़ी अच्छा है। मैं यहाँ पे इनका छोटा वाला डब्बा लेकर आई थी ट्राई करने के लिए, तो काफ़ी अच्छे साइज़ के पराठे बन रहे हैं। तो यहाँ पे बस अब हमारे पराठे देख सकते हैं कि आप कितने अच्छे बन रहे हैं। और थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था पराठा जल्दी जल्दी में <laughs> दूसरा वाला सही बना है। और हमारे पराठे बन चुके हैं। यहाँ पे मैं बना रही हूँ ऑमलेट, और ऑमलेट आप देख सकते हैं कितने मज़े मज़े का लग रहा है। Sehri हमारी रेडी हो चुकी है। यहाँ पे है हमारा मिल्क शेक, इसके साथ में है ऑमलेट और पराठे और साथ में है चाय। और बस अब हम Sehri कर लेते हैं। आप भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपका ramadan का मंथ कैसा गुजर रहा है और रोज़े कैसे जा रहे हैं।
Seven hours later.
शाम का टाइम हो चुका है और ये यहाँ पे दो पैसेंजर प्लेन्स जा रही हैं।
Sehri के टाइम पे बारिश हुई थी और सारा दिन अब धूप रही है और आप देख सकते हैं कि आसमान ऑलमोस्ट सारा क्लियर हुआ हुआ है। वेदर इस टाइम पे बहुत अच्छा है। असर से मगरिब के दरमियान का टाइम हो रहा है इस वक्त, तो मैं सोच रही हूँ कि इस वक्त किचन में जाया जाए और इफ्तारी तैयार की जाए। किचन में मैं आ गई थी और इस वक्त मैं पकौड़े फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने मिक्स वेजिटेबल के पकौड़े बनाए हैं और इसके साथ ही मैं यहाँ पे फ्रूट चाट भी बना रही हूँ। फ्रूट चाट बनाने के बाद मैं बाकी चीज़ें भी तैयार कर लूँगी। इफ़्तार के लिए मैंने सारी चीज़ें तैयार कर ली थी और अब इफ्तारी का टाइम हो चुका है, तो हम टेबल पे आ चुके हैं। सब चीज़ें मैंने रख ली हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पकौड़े मैंने बनाए हैं, फ्रूट चाट है हमारे पास और इसके साथ हमारे पास ये दही भल्ले हैं और यहाँ पे हमने मज़े मज़े की बिरयानी भी बनाई हुई है और साथ में मिंट चटनी है।
और ख़ैर ये हमारे नेबर्स की तरफ से भी हमें इफ्तारी आ गई है। सभी फ्रूट चाट है, चना चाट है, रोल, खजूरें, पकौड़े और ये भी हम खाएंगे साथ में क्योंकि हमारे नेबर्स ने हमें भेजी हैं। और ख़ैर मुझे डेली बेसिस पे किसी न किसी नेबर की तरफ से इफ्तारी आ जाती हो तो काफ़ी सारे बर्तन इकट्ठे हो गए मेरे पास। तो नेक्स्ट किसी दिनों में मैं जिस दिन ज़्यादा टाइम होगा तो इफ्तारी बना के सबको भेजूँगी। तो ये था हमारा आज का छोटा सा व्लॉग जिसमें मैंने Sehri और iftari की रूटीन आपके साथ शेयर की है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।